परोसी देश श्रिलंका में हुए बुर्खा बैन के बाद अब भारत देश में भी बुर्खे पर बैन को लेकर सक्त कारवाही की मांग शुरो हो चुकी है और इस पर अब एक बड़ा नाम सामने आया है भाजपा के ही प्रत्यासे भाजपा पाती के नेता बनने जा रहें भाजपा पाती के उमिदवार आजमगर से सीएम जीहां उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम अखिलेश यादर के खिलाब लड़ाई लड़ रहें लोग सभात चुनाओं में उतरे भोशपूरी सुतारों के दुनिया के सूपर स्टार गायक दिनेश लाल याद और पुने रहुआ जीहां इस पर अपनी राय रखते वे निरहुआ ने किया है सपोर्ट बुरके पर बैन लगाने की मांग को लेकर उनकी राय है ये विलकुल सही है सुरक्षित देश के लिए जीहां भाजपा की होके भी मोधी पर उठे सवाल को लेकर निरहुआ सपोर्ट कर रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से सवाल भाशपा के सहयोगी पाती शिवसेना ने किया आखिर क्यों अब राम की आयाध्या में जीहां अब रावन की लंका में हुआ तो राम की अयोध्या में क्यों नहीं बुरके पर बैन लगा दे न चाहिए देश की सुरक्षा के हित में यही सही होगा वही वाके में हैरानी तो होगी आपको क्योंकि शिवसेना के इस मांग के बाद पी एम मोधी से सवाल के बाद निरहुआ का भाशपा में शामिल होने के बावचो इस सवाल को सपोर्ट करना निरहुआ ने बुरका बैन पर देश की सुरक्षा के हित पर बात करते वे सपोर्ट कर ये भी कह दिया कि वो आखिर क्यों इस सपोर्ट में है शिवसेना के इसका फिलासा सोशल एर्बगिंग साइट ट्वीटर पर निरहुआ ने किया ये किहते वे आई सपोर्ट शिवसेना कॉल फोर बुरका बैन टिमान एवन आई सजेस्ट तू बैन लाउट स्पीकर मदर्सा मजहब इंटरेस्ट आफ इंटरनाशनल सिक्योरिटीज नेक्ष्ट नाइन भोचपूरिया से कृतिक रिपोर्ट